तो आज हम आप लोगों को बताएँगे कि कैसे हम, जैसे हमारे बगीचे में बहुत ज़्यादा घास हो जाती है, बहुत ज़्यादा वीड हो जाता है तो उसको कैसे कंट्रोल करें। जैसे पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि बारिश नहीं होने की वजह से बहुत ज़्यादा सूखा हो गया है तो बगीचों में आप इस प्रकार के वीड मैट्स जो mulching मटेरियल है, आप उसको बिछा सकते हैं। ये इस प्रकार के जो पीपी woven फैब्रिक्स होते हैं, इन, इस मटेरियल को देखिए आप किस प्रकार से पूरे रोल के साथ आते हैं और अलग अलग साइज़ के हिसाब से आते हैं। लगभग तीन फीट का इसका विड्थ होता है और इसका जो fabric है ये आ, बिल्कुल डिफरेंट होता है। आ, जैसे गनी बैग्स होते हैं उस fabric का ये बना होता है और चौड़ाई तो इसकी जनरली तीन फीट की चौड़ाई में आता है और चार फीट में भी आता है। डिपेंड करता है आपकी जो रिक्वायरमेंट है और लंबाई इसकी आपके अलग अलग साइज़ में है। रोलर में भी आता है और थ्री इंटू फाइव मीटर में भी है। जिस भी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप इसको मार्केट से मंगा सकते हैं। तो इस प्रकार के mulching मटेरियल को आप अपने पूरे बगीचे में इस प्रकार से बिछा सकते हैं और इससे बहुत फ़ायदा है। आप देख सकते हैं कि अगर हम इसको बिछाते हैं तो हमें बगीचे में बिल्कुल भी कोई खरपतवार नहीं होगी और जो भी नमी है वो बनी रहेगी बिल्कुल नम रहेगा और आप इस प्रकार से बिछा सकते हैं। किनारे से इस प्रकार से आप इसको दबा सकते हैं चाहे स्टोन से या फिर ईंटों से या आप, आप मिट्टी से भी इसको दबा सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि जैसे पेड़ों के पास आप इसको कट मार के और कट मारने के बाद आप इसको किनारे से इस प्रकार से दबा दें। जनरली क्या होता है कि आप सोचते हैं कि इसको अगर ये सीट है तो आप इसको कैसे जोड़ेंगे, तो आप दो सीट को आपस में जोड़ भी सकते हैं। जैसे दो सीट है तो इस सीट को आप अलग से इसको चिपका भी सकते हैं और एक सीट बना सकते हैं। इसको चिपकाने के लिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे इस प्रकार से ये चिपकाने का तरीका है। इसमें एक सिंथेटिक फेविकॉल का एक सॉल्यूशन है हीटेक्स के नाम से। तो इस प्रकार के मार्केट में अवेलेबल है। इस प्रकार के मटेरियल आप लेके और इस ब्रश के हेल्प से आप इसको एक दूसरे से चिपका सकते हैं और उसके बाद उसको ऊपर से प्रेस कर दें। तो अगर आप इसको प्रेस कर लेंगे तो फिर इस प्रकार से ये चिपक जाएगा। तो ये एक आसान तरीका है, आप दो सीट को इसमें चिपका सकते हैं और इस प्रकार से इसमें बगीचों में आप इसको बिछा सकते हैं। जहाँ पे आपके पेड़ का तना होगा वहाँ पे आप इसको कट करके और उसको फोल्ड कर देंगे और उतना पोर्शन आप खुला रखेंगे ताकि आप इसमें जो वाटरिंग करना चाहें, जो पानी देना चाहें, वो भी आप कर सकते हैं। और इस सीट को आप इस प्रकार से बिछा सकते हैं कि जब आप बाद में खाद पानी डालना चाहें बगीचों में तो वैसे तो इसमें बेस्ट method यही है कि ड्रिप फर्टिगेशन के तरीके से इसमें पानी भी दिया जाता है और फर्टिगेशन भी दिया जाता है। और नीचे आप बेस में इसमें इसके सब सरफेस में मतलब आप इसमें ड्रिप irrigation सिस्टम आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, ताकि आप इसकी जो रूट्स में हैं पानी भी चले जाए और खाद भी चले जाए। तो इसमें बेस्ट यही है कि आप mulching के साथ साथ ड्रिप फर्टिगेशन सिस्टम को भी इसके साथ आप अपनाएँ और जो भी method है, आप जो भी सिंचाई का है या खाद का है तो आप उसको आसानी से कर सकते हैं। जनरली ये क्वेश्चन होता है कि भाई हम खाद कैसे डालेंगे जब आप इसको मटेरियल को पूरा बिछा देंगे। तो मटेरियल को आप इसको बगीचे के पास, जैसे पेड़ों के पास आप थावले के इसमें कट भी किया जाता है और उतना पोर्शन आप इसको अनफोल्ड करके हटा भी सकते हैं और उतने में आप उसमें जो भी खाद पानी आपने डालना है तो उसके बेसिन में या थावले में या थौले में आप डाल सकते हैं। और वैसे अगर आपके पास ड्रिप फर्टिगेशन सिस्टम है तो आप इसको सब सरफेस में, इसके नीचे आप इसको ड्रिप irrigation सिस्टम को लगा देंगे और पेड़ों के दोनों तरफ आप दोनों तरफ से इसमें दो लाइन आप बिछा सकते हैं लेटरल्स के irrigation irrigation के लिए, तो आप इसको आसानी से बिछा सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा method है और इसको जीरो कल्चरल ऑपरेशन में हम कह सकते हैं कि आपको एक बार अगर इसमें बगीचे में आपने बिछा दिया तो फिर आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। वीड के वीड से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपको खासकर आपको जो बहुत सारी बीमारियां होती हैं उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। और सबसे अच्छी बात है नमी बनाए रखने के लिए बहुत अच्छा तरीका है। जैसे इस समय बहुत ज़्यादा सूखा पड़ गया है, ड्राई हो गया है, तो इस समय पे आप खासकर जो मार्च अप्रैल मई का महीना है, बिल्कुल अब जून तक बहुत ज़्यादा गर्मी होने वाली है, तो ये बेस्ट तरीका है। आप इस प्रकार के mulching मटेरियल को लेके आप अपने पूरे बगीचे में बिछा सकते हैं। तो और बहुत ज़्यादा वो नहीं है, onetime इन्वेस्टमेंट है। आप एक बार इसको खर्च कर लेंगे तो आप लगभग दस साल तक, अभी तक हम लोगों के बहुत सारे ऐसे बगीचे हैं जिनमें दस सालों से इसमें बिछाया गया है, तो कुछ भी इसमें ख़राबी नहीं होती है, बहुत मजबूत मटेरियल है। तो आप अपने बगीचों में इसको बिछाइए और नमी बनाए रखें और खरपतवार को भी रोकें। तो थैंक यू वेरी मच. आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।